Hello students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 19 for class 6। गणित की बच्चों ये WORKSHEET है जो आपके लिए फर्स्ट दिसंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की WORKSHEET का टॉपिक है भिन्न यानी भिन्नों को घटाना। लास्ट WORKSHEET में बेटा हमने भिन्नों को जोड़ने के बारे में सीखा था। आज हम सीखेंगे समान हर वाले भिन्नों को कैसे हम घटा सकते हैं। सो now let's start. आपके सामने बेटा ये आकृति दी गई है, इसमें देखिए तीन बटा चार भाग है, ये छायांकित भाग कितने हैं तीन, टोटल कितने हैं चार। इसी तरह यहाँ पर देखिए टोटल है यहाँ पर चार, तो यहाँ पर दो छायांकित है तो भिन्न बन गई दो बटा चार। अब आपको क्या करना है, तीन बटे चार में से दो बटा चार घटाना है। तो सिंपल जैसे हमने जोड़ में किया था ऐसे ही कर देंगे। चार हमारा जो हर है वो बराबर है तो चार हम ऐसे कैसे लिख देंगे और जो अंश है उसमें से दूसरे को घटा देंगे। तीन में से दो गए कितना हो गया एक, तो उत्तर आ गया आपका एक बटा चार। नेक्स्ट कर लेते हैं, बहुत आसान है। छः बटा आठ है बेटा, इसमें से दो बटा आठ घटाना है तो आप क्या करेंगे, आठ आपने यूं का यूं लिख लिया, छः में से दो घटा दीजिए चार आ गया, उत्तर आ गया चार बटा आठ। आगे ये कट रहा है तो आप काट सकते हैं, चार एकम चार, चार दूनी आठ, आंसर आ गया एक बटा दो। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, दोनों को चार से भाग कर देंगे तो भी आंसर एक बटा दो आ जाएगा। ऐसे ही आप काट के भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, समान हर वाले भिन्नों को घटाना। समान हर वाले भिन्नों को घटाने के लिए अंश को घटाते हैं। हमने किसको घटाया, हमने अंश को जो है वो घटाया है और उनके अंतर को उभयनिष्ठ हर के ऊपर जो है वो लिख देते हैं। ठीक है बेटा, जो कॉमन हमारा हर निकलता है उसके ऊपर हम उनके अंतर को लिख देते हैं, फिर वो आंसर आ जाता है। उदाहरण करेंगे। सबसे पहला उदाहरण दिया गया है दो बटे सात में से एक बटा सात को घटाना है। सात जो है यहाँ पे हमने कॉमन ले लिया, कॉमन जो है यहाँ पे लिख लिया। ठीक है, उसके बाद देखिए दो में से एक घटा दीजिए, दो हमने ऐसे लिख लिया, दो माइनस एक, तो बेटा दो में से एक गया कितना आ गया, आप दो में से एक गया तो यहाँ पे एक आ गया, तो उत्तर आ गया एक बटा सात। इसी तरह देखिए समान, अभी तो हमारे ये हर समान है, जैसे हमारे जमा में समान थे ऐसे ही हमें करना है। तेरह हमने यहाँ ले लिया, पाँच में से दो घटा दीजिए, पाँच में से दो घटाने के बाद कितना आया आपके पास, आपके पास आया तीन। ठीक है, तो कितना आ गया तीन बटा तेरह, तो इसका जो है उत्तर आ गया। इसी तरह यहाँ पे भी बहुत इजी है, पाँच बटा सात और तीन बटा सात। ठीक है, सात हमने ऐसे लिख लिया, नीचे हर जो है कॉमन हर है, पाँच में से तीन घटा दीजिए, दो आंसर आ गया, दो बटा सात इसका उत्तर हो गया। सात बटा उन्नीस और पाँच बटा उन्नीस, उन्नीस हमने नीचे लिख लिया, सात में से पाँच गया दो, ठीक है, दो बटा उन्नीस जो है इसका उत्तर आ गया। उसके बाद देखिए असमान हर वाले भिन्नों को घटाना, तो असमान अगर हर हैं तो उन उन भिन्नों को हम कैसे घटाएंगे, बहुत सिंपल है बेटा। हम पहले क्या करेंगे, जैसे हमने जमा में किया था उनके हर पहले हम बराबर कर लेंगे, ठीक है, समान कर लेंगे।
फिर हम उसको आसानी से ऐसे ही घटा देंगे। तो ये देखिए दो बटा तीन है और यहाँ पर जो है आपको दिया गया है दो बटा तीन में से आपको एक बटा चार जो है वो घटाना है। तो हमें पहले क्या करना है, देखिए हर बराबर नहीं है, इसका हर तीन है, इसका हर चार है, तो हम पहले हर बराबर करेंगे। तो दो बटा तीन को हम चार से गुणा कर दें, ठीक है, चार से गुणा कर देंगे हम, और एक बटा चार को हम तीन से गुणा कर दें तो क्या हो जाएगा, हमारा हर जो है वो बराबर हो जाएगा। इसको हम जूम करके कर लेते हैं। तो देखिए दो बटा तीन को चार से गुना और चार से भाग कर दिया, एक बटा चार को तीन से गुना तीन से भाग कर दिया, ठीक है। और इस तरह से जो है हमें यहाँ पर क्या मिला, यहाँ पर हमें मिला चार दूनी आठ और चार तीये बारह, दोनों को हमने तीन जो है आपस में गुना कर दिया। यहाँ पर हम करेंगे जब हमारे हर जो है वो अलग अलग होते हैं, तो यहाँ पर दिया गया है दो बटा तीन और एक बटा चार, दो बटे तीन में से एक बटा चार आपको घटाना है। अब देखिए यहाँ पर हर हमारे बराबर नहीं है, तीन और चार दिया गया है, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें करना है सबसे पहले कि हम इनके हर को बराबर कर लेते हैं, फिर आसानी से घटा देंगे। तो हर को बराबर करने के लिए हमें इनको जो है गुणा करना पड़ेगा। दो बटे तीन को हमने यहाँ पर इसको जो है चार से गुणा कर दिया और इसी तरह जो है हमने इसको चार से भाग कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर माइनस आएगा, ठीक है। एक बटा चार को हमने तीन से गुणा तीन से भाग कर दिया। इस तरह से देखिए जब हम इनको आपस में गुणा करते हैं, चार दूनी आठ और चार तीय बारह, इसी तरह तीन और चार तीय बारह, तो अब क्या हो गए, अब यहाँ पर हर जो है वो बराबर हो गई, बारह हो गया ना, बारह कॉमन लिख लीजिए, आठ में से तीन घटा दीजिए, कितना आ गया, पाँच आ गया। उत्तर कितना आया, उत्तर आ गया पाँच बटे बारह। नेक्स्ट हम करेंगे, यहाँ पर भी आप देख सकते हो इस तरह से बेटा आप छायांकित भाग से भी समझ सकते हो। यहाँ पर दो बटे तीन भिन्न है, दो भाग छायांकित है, तो इसको हमने चार से गुना चार से भाग कर दिया, तो ये हो गया आठ बटे बारह, ठीक है। तो आठ बटे बारह ये इसके तुल्य भिन्न है, ठीक है, ये भी हम पढ़ चुके हैं कि तुल्य भिन्न हम कैसे निकालते हैं। इसी तरह एक बटे चार की तुल्य भिन्न हमने निकाल ली तीन बटे बारह, ये तुल्य भिन्न दिखने में अलग अलग हैं लेकिन इनका मान जो है वो समान होता है, तो ऐसे भी हम इसको देख सकते हैं। अब देखिए असमान हर वाले भिन्नों को घटाना, तो हम जो है और एग्जाम्पल करेंगे। असमान हर वाले भिन्नों को घटाने के लिए पहले हम समान हर वाले भिन्नों में बदल लेते हैं और फिर अंशों को घटाते हैं और उनका अंतर जो है वो हर के ऊपर लिख देते हैं, जैसे हमने अभी किया। उदाहरण यहाँ पर दिया गया है एक बटा तीन में से एक बटा पाँच घटाना है, तो एक बटा तीन में से एक बटा पाँच कैसे घटाएंगे, एक बटा तीन को पाँच से गुना पाँच से भाग कर देंगे, उसमें से एक बटा पाँच को जो है हर बराबर करने के लिए तीन से गुना तीन से भाग कर देंगे, उत्तर आ गया पाँच बटे पंद्रह और इधर आ गया यहाँ पर तीन बटे पंद्रह, ठीक है। जब हमने इसको सॉल्व किया तो बेटा पंद्रह जो है नीचे लिख लेंगे और पाँच में से तीन घटा दीजिए, आपके पास उत्तर आ गया दो बटे पंद्रह। इसी तरह दूसरा दिया गया है चार बटे तीन और तीन बटा चार, चार बटे तीन को चार से गुना कर दीजिए, जो नीचे है आप ऐसे जो है एक दूसरे को गुणा कर देंगे तो आसानी से निकल जाता है। चार बटे तीन को चार से गुणा कर दीजिए और इस तीन बटे चार को तीन से गुणा कर दीजिए तो बराबर आ जाएगा ना। देखो चार को तीन से, तीन को चार से गुणा करोगे, बात तो वही है, तो आपस में एक दूसरे को जो है यहाँ ऐसे गुणा कर दीजिए। तो देखिए चार को तीन, चार को चार से गुणा किया सोलह आ गया, चार को तीन से किया बारह आ गया, तीन को तीन से गुणा नौ आ गया, चार को तीन से किया बारह आ गया। तो अब देखिए बारह हमने कॉमन लिख दिया, सोलह में से नौ घटा दीजिए बेटा सात बच के, तो उत्तर कितना आ गया, उत्तर आ गया सात बटे बारह। अब यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं। यहाँ पर दिया गया है समान हर वाले भिन्नों के अंतर ज्ञात करने हैं आपको, बहुत आसान है। यहाँ पर हम पहले को साथ साथ करेंगे और आप साथ साथ कॉपी में करेंगे। नौ हमने कॉमन लिख लिया क्योंकि बेटा यहाँ पर हर जो है वो बराबर है, तो यहाँ पर सात में से पाँच गया, कितना आ गया उत्तर, सात में से पाँच गया दो, दो बटा नौ इसका उत्तर आ गया। अब बी पार्ट करते हैं तो यहाँ पर भी हम सत्रह जो है यूं का यूं लिख लेंगे और ये देखिए चौदह में से तीन घटा दीजिए, ऐसे लिख के चौदह में से तीन गए ग्यारह, ठीक है, तो ग्यारह बटे सत्रह जो है दूसरे वाले का उत्तर आ गया। ठीक है बेटा, तो इस तरह से आप जो है इसको करेंगे। अब हम करेंगे प्रश्न दो। प्रश्न दो क्या है, असमान हर वाले भिन्नों का अंतर जो है वो हमें ज्ञात करना है। तो असमान हर वाले भिन्नों का अंतर ज्ञात करने के लिए हम इनको जो है गुणा कर देंगे। ठीक है, तो आइए बेटा करते हैं इनका आंसर। सो यहाँ से आप इसका आंसर करेंगे। देखिए हमारे पास पहला सवाल है छः बटे ग्यारह में से हमें एक बटा छः घटाना है, तो छः बटे ग्यारह को हम छः से गुणा कर देंगे, तो यहाँ पे एक बटा छः को हम ग्यारह से गुणा कर देंगे, तो हमारे हर जो है वो बराबर हो जाएंगे। तो छत्तीस बटा छियासठ माइनस ग्यारह बटे छियासठ। अब देखिए छियासठ हमने कॉमन ले लिया यहाँ पे, और यहाँ पर देखिए लिख लिया हमने कॉमन है ना दोनों में, तो छत्तीस में से ग्यारह घटा दीजिए, उत्तर कितना आ गया पच्चीस बटे ग्यारह। अगला करेंगे सात बटा नौ में से दो बटा तीन घटाना है, तो सात बटा नौ को हम तीन से गुना कर देंगे, तीन से भाग कर देंगे, और इसी तरह दो बटा तीन को हम नौ से गुणा और नौ से भाग कर देंगे, और यहाँ पर जो आएगा सात या इक्कीस, नौ तिया सत्ताईस, इसी तरह नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, तो इक्कीस बटा सत्ताईस में से अठारह बटा सत्ताईस जो है ये घट जाएगा। सत्ताईस जो है यहाँ उभयनिष्ठ है, ये हमने नीचे लिख लिया। उसके बाद इक्कीस में से अठारह घटा दीजिए, आंसर आ गया आपका तीन बटा सत्ताईस। अब तीन और सत्ताईस एक दोनों आपस में कट रहे हैं तो काट दीजिए, तीन एकम तीन, तीन निम सत्ताईस, उत्तर आ गया यहाँ पे बच्चों आपका एक बटा नौ। ठीक है, तो ये आपकी बहुत ही आसान WORKSHEET थी आज की बेटा, जिसमें आपने भिन्नों को घटाना सीखा कि किस तरह से समान हर वाले और अलग-अलग हर वाले भिन्नों को आप घटा सकते हैं। सो ये थी बच्चों आपकी आज की WORKSHEET. I hope बेटा आपको ये WORKSHEET क्लियर है। कोई भी प्रॉब्लम है आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.